परिचय नहीं है क्या तुमने ये पता लगाने के लिए अपनी पसंदीदा गणिती अवधारणा का प्रयोग किया है मेगा हाँ विधी मैंने महत्तम समापवर्तक का प्रयोग किया है बच्चो इस पार्ट में आप गुणन खंडों, गुणजों, महत्तम समापवर्तक, लगुत्तम समापवर्तक, एवं विभाजिता के नियम को समझेंगे उद्देश इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे एक संख्या के गुणन खंड एवं गुणज निकालना, गुणन खंडों एवं गुणजों के गुणों की व्याख्या करना संख्याओं का अभाजे, भाजे, सम एवं विशम के रूप में वर्गी करन करना संख्याओं की विभाजिता की जाँच करना संख्याओं को उनके अभाचे गुणनखंडों के रूप में व्यक्त करना मासापा यानि महत्तम समापवर्तक एवं लासापा यानि लगुत्तम समापवर्तक की गड़ना करना गुणनखंड एवं गुणज माली हीरा लाल श्रीमती शर्मा के बगीचे में आठ गुलाब के पौधों की एक आयताकार पैटर्न बनाना चाहता है। वह प्रत्येक पंग्ती में गुलाब के पौधों की एक समान संख्या, एक या अधिक पंग्तियों में बोनी की योजना बनाता है। आईए हर संभव पैटन को देखते हैं, जिसमें हीरालाल आयताकार पैटन बना सकता है। हीरालाल एक एकल क्षेतिज पंक्ती में सभी आठ गुलाब के पौधों को लगा सकता है। बारी-बारी से वह प्रतेक पंक्ती में चार गुलाब के पौधे रखकर उन्हें दो क्षेतिज पंक्तियों में लगा सकता है। एक और व्यवस्थापन संभव है, वह प्रतेक पंक्ती में एक गुलाब के पौधा रखकर आठ पंक्तियां बना सकता है। इस प्रकार गुलाब के पौधों के चार संभव व्यवस्थापन हैं। आईए इन पैटन को निम्न संख्यानुसार व्यक्त करते हैं। बाई तरफ की संख्याएं पंक्तियों को दर्शाती हैं। एवं दाई ओर की संख्याएं प्रतेक पंक्ति में गुलाब के पौधों को दर्शाती हैं। संख्याएं एक, दो, चार एवं आठ, आठ को पूर्टिया विभाजित करती हैं। तथा कोई शेश नहीं बचता है। अ एक संख्या के गुणंखंड वे संख्याएं होती हैं, जो उस संख्या को पून रूप से विभाजित करती हैं। आईए, अब आठ और बारा के गुणंखंडों की सूची बनाते हैं। एक, दो, चार और आठ, आठ के गुणंखंड हैं। अब आठ और बारा के गुणंखंडों की तुलना करते हैं। आप क्या देखते हैं? एक, दो, और चार, आठ और बारा, दोनों के गुणंखंड हैं। अतहा, एक, दो, और चार, आठ और बारा के सार्व गुणंखंड हैं। आईए, एक और संख्या, संख्या साथ के गुणंखंड निकालते हैं। एक और साथ, साथ के गुणदखंड हैं, साथ और आठ एवं साथ और गुणदखंडों और गुणजों के गुण, संख्याओं के गुणदखंडों और गुणजों के कुछ विशिष्ट गुण होते हैं, एक को जिस संख्या से गुणा किया जाता है, वही संख्या प्राप्त जैसे एक गुणा दो बराबर दो प्राप्त होता है। प्रतेक संख्या खुद को पून रूप से विभाजित करती है। जैसे दो भाग दो करने पर एक प्राप्त होता है। दो को पून रूप से विभाजित करने वाली सबसे बड़ी संख्या दो है। इसी प्रकार तीन, चार, पांच और छै वे बड़ी संख्याएं हैं जो क्रमशा तीन, चार, पांच और छै को पून रूप से विभाजित करती हैं। अतहा प्रतेक संख्या खुद का सबसे बड़ा गुणंखंड होती है। एक संख्या के गुणंखंड एक और उसी संख्या की बीच की संख्याएं होती हैं। उधारन के लिए आईए चतीस के गुणंखंडों को देखते हैं। 1, 2, 3, 4, 6, 9, 12, 18, ॉर 36, चतीस के गुणंखंड हैं। आताहा एक संख्या के गुणनखंड गणनिये एवं सीमित होते हैं. एक संख्या का एक से गुणा करने पर वही संख्या प्राप्त होती है. उधारण के लिए दो गुणा एक बराबर दो प्राप्त होता है. तीन गुणा एक बराबर तीन, चार गुणा एक बराबर चार, इसी प्रकार पांच गुणा एक बराबर पांच प्राप्त होता है. अताहा प्रतेक संख्या खुद का गुणा जोती है. एक से बड़ी अन्य सभी संख्याओं का एक संख्या के साथ गुणन फल खुद उस संख्या से अधिक होता है. संख्याओं का वर्गी करण. संख्याओं को निम्न प्रकार से वर्गी क्रेत किया जा सकता है. अभाज्य, भाज्य, सम और विशम. आईए, उन्हें एक एक करके देखते हैं. संख्या साथ पर विचार करते हैं. चलिए, इसके गुणन खंडों की सूची बनाते हैं. आईए, कुछ और संख्याओं एवं उनके गुणन खंडों को देखते हैं. इन संख्याओं के बीच क्या समानता है? इन सभी संख्याओं के केवल दो गुणन खंड हैं एक और वो संख्या खुद वह संख्याएं जिनके केवल दो गुरंखंड होते हैं यानि एक और वो संख्या खुद अभाज्य संख्याएं कहलाती हैं एक एक अदुईतिय संख्या है जिसका केवल एक ही गुरंखंड होता है एक या वो संख्या खुद इरातोस धीन सिनामा के एक यूनानी गणितक्य ने एक से एक सो के बीच की अभाजे संख्याओं का पता लगानी के लिए एक सरल विधी तयार की थी चलिए इस विधी को देखते हैं हम दस कॉलम की एक तालिका बनाते हैं प्रथम कॉलम में हम एक से लेकर दस तक की संख्याओं की सूची रखते हैं दूसरी तालिका में हम ग्यारा से लेकर बीज तक की संख्याओं की सूची रखते हैं आगे भी इसी प्रकार संख्याओं रखते हैं इस प्रकार अंतिन कॉलम में हम 91 से लेकर 120 संख्याओं को रखते हैं, हम उन संख्याओं को काड़ देते हैं, जो अभाजे नहीं हैं, एवं उन संख्याओं पर घेरा बनाते हैं, जो अभाजे हैं, एक अभाजे नहीं है, क्यूंकि इसका केवल एक गुणनखंड है, हम इसे का 2. एक अभ़ाजे संक्या है, क्यूंकि इसके ठीक दो गुणन खंड हैं, हम इस पर एक घेरा बनाते हैं, हम दो के सभी गुणजुं को काड़ देते हैं, तीन अभाज्य है, हम इसके चारों तरफ एक घेरा बनाते हैं, हम तीन के सभी गुणजुं को काड़ देते हैं, हम यह प्रक्रिया तब तक जारी रखते हैं, जब तक की एक से लेकर सौ तक की सभी संख्याओं पर घेरा ना लग जाए, या फिर उन्हें काट ना दिया जाए, इस तालिका को इर्दोस धीन्स की छलनी कहा जाता है, आत्म मूलियांकन स्तंभ का में दिये गए विवरणों का स्तंभ बा में दी गई संख्याओं के साथ मिलान कीजिए, विभाज्यता की जांच, एक संख्या, दूसरी संख्या से पूर्टिया विभाज्य कही जाती है, यदि विभाज्य संक्रिया से कोई शेश नहीं बच्टा, हाला कि वास्तविक विभाजन द्वारा विभाज्यता का निर्धारन करने में काफी समय लगता है, अताह 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10 और 11 द्वारा संख्याओं की विभाज्यता की जांच करने के लिए विभिन परिक्षणों को तैयार किया गया है, आइए एक एक करके उन्हें देखते हैं, कुछ संख्याओं पर विचार करते हैं, 40, 34, 78, 36, 32 आइए इन्हें दो से विभाजित करते हैं, दो इन सभी संख्याओं को पूर्ण रूप से विभाजित करता है, एवं कोई शेश नहीं बच्टा है, आइए कुछ और संख्याओं पर विचार करते हैं, 51, 45, 37, 89, 33 चलिए इन्हें भी दो से विभाजित करते हैं, दो इन सभी संख्याओं को पूर्ण रूप से विभाजित नहीं करता है, तथा सभी स्तिथियों में एक शेश बच्टा है, इससे ये स्पस्ट है कि सभी संख्याओं यानि वे संख्याओं जो 2, 4, 6, 8 या 0 पर समाब्द होती हैं, वे दो से विभाजित होती हैं, चलिए, कुछ और संख्याओं पर विचार करते हैं, 27, 36, 45, 54, 63, आईए, इन्हें 3 और 9 से विभाजित करते हैं, तीन और 9 उन्हें पून रूप से विभाजित करते हैं और कोई शेश नहीं बच्टा है, अब चलिए, प्रतेक संख्या के सभी आगे वाले अंकों को जोड़ते हैं, आप क्या प्राप्त करते हैं, प्रतेक योगफल 3 और 9 से विभाजित है, चलिए, कुछ और संख्याओं पर विचार करते हैं, 76, 23, 53, 89, 41, आईए, इन्हें 3 और 9 से विभाजित करते हैं, तीन और 9 उन्हें पून रूप से विभाजित नहीं करते, प्रतेक संख्या के पहले अंकों को जोड़िये, आप क्या प्राप्त करते हैं, योगफल 3 और 9 से विभाजित करते हैं, चलिए, कुछ और संख्याओं पर विचार करते हैं, 20, 35, 45, 50, 60, आईए, इन्हें 5 से विभाजित करते हैं, पांच इन सभी को पूर्ण रूप से विभाजित करता है, अब संख्याओं के अंतिम अंकों को देखे, वे या तो पांच हैं या शून हैं, इन संख्याओं पर विचार करते हैं, 90, 50, 60, 70, 40, आईए, इन्हें 10 से विभाजित करते हैं, 10 इन्हें पूर्ण रूप से विभाजित करता है, सभी संख्याओं जो 10 से विभाजित हैं, वे शुन्य पर समाप्त होती हैं, कुछ और संख्याओं पर विचार करते हैं, 46, 73, 89, 72, 51, ये संख्याओं ना तो पांच से विभाजित हैं और ना ही 10 से, इन में से कोई भी पांच या शुन्य पर समाप्त नहीं होती हैं, अता हम कह सकते हैं, कि यदि एक संख्या के अंतिम अंक पांच हो या शुन्य हो, तब वह संख्या पांच से विभाजित होती हैं, और यदि एक संख्या का अंतिम अंक शुन्य है, तब वह संख्या दस से विभाजित होती हैं, चलिए, अब कुछ और संख्याओं पर विचार किया जाएं, 9,383, 7,986, 8,382, दाएं से शुरू करते हुए, विशम और समिस्थानों परिस्थित अंकों को अलग-अलग जोड़िये, योगफलों के बीच का अंतर या तो शुन्य होगा या ग्यारा होगा, जोकी दोनों ग्यारा से विभाजिये हैं, कुछ और संख्याओं पर विचार करते हैं, 4,231, 5,466, योगफल का अंतर 4 और 1 है, जोकी ग्यारा से विभाजिये नहीं है, अब संख्या 16 पर विचार करते हैं, 8,16 को पूर्ण रूप से विभाजित करता है, 8,2 और 4 के गुड़नखंड भी 16 को पूर्ण रूप से विभाजित करते हैं, अतहा हम कह सकते हैं, जड़ी एक संख्या दूसरी संख्या को पूर्ण रूप से विभाजित करती है, तब इसके आत्म मूलियांकन सही विकल्प को उठा कर उसके संगत स्थान पर रखें, अभाजे गुड़नखंडन, एक संख्या का गुड़नखंडन, एक संख्या को उसके गुड़नखंड के रूप में व्यक्त करना है, इस प्रकार 48 को 12 गुड़नचार के रूप में व्यक्त करना गुड़नखंडन है, इसी प्रकार 6 को 3 गुणा 2 के रूप में लिखना भी गुणन्खंडन है लेकिन दोनों के बीच एक अंतर है 48 के गुणन्खंड भाचे हैं जबकि 6 के गुणन्खंड अभाचे हैं एक संख्या को उसके अभाजे गुणन्खंडों के गुणन्फल के रूप में व्यक्त करना अभाजे गुणन्खंडन कहलाता है आईए कुछ संख्याओं पर अभाजे गुणन्खंडन का प्रदर्शन करते हैं 48 वराबर 12 गुणे 4, 12 तीन गुणे 4 है इसलिए 48 को 3 गुणे 4 गुणे 4 के रूप में गुणन्खंडित किया जा सकता है इसलिए 48 को 3 गुणे 2, गुणे 2, गुणे 2, गुणे 2, गुणे 2 के रूप में गुणन्खंडित किया जा सकता है 48 को अभाजे गुणन्खंडों में व्यक्त किया गया है अभाजे गुणन्खंडनों को गुणन्खंड व्रिक्ष की सहयता से चित्रिये रूप में भी व्यक्त किया जा सकता है अभाजे संख्याओं से विभाजन की पुन्द्रवृत्ती करते हुए बड़ी संख्याओं को अभाजे गुणन्खंडित किया जाता है जब तक की भागफल खुद अभाज्य संख्या प्राप्त नहीं हो जाता। आये विभाजन विधी द्वारा 430 का अभाज्य गुणनखंडन करते हैं। सर्वु प्रथम हम 430 को अभाज्य गुणनखंड दो से विभाजित करते हैं। ततपस्चात हम भागफल 215 को अभाज्य गुणनखंड पाँच से विभाजित करते हैं, एवं भागफल 43 प्राप्त करते हैं. चुकि 43 एक अभाज्य गुणनखंड है। 43 से विभाजित करने पर भागफल एक प्राप्त होता है। 430 को अभाजे गुरंखंडों के गुरंद के रूप में व्यक्त कीजिए. अभाजे गुरंखंडनों के प्रयोग अभाजे गुरंखंडन दो महतपूं प्रयोगों के लिए लिया जाता है. वे निम्न की करना करने के लिए हैं. मासापा यानि महत्तम समापवर्थक एवं लासापा यानि लगुत्तम समापवर्थक. मासापा महत्तम समापवर्थक यानि मासापा दो या अधिक संख्याओं के सभी सार्व गुरंखंडों में सबसे बड़ा गुरंखंड होता है. आईए 12, 15 एवं 18 का मासापा निकालते हैं. 12 बराबर 3 गुरंए 4, 15 बराबर 3 गुरंए 5, 18 बराबर 3 गुरंए 6, यहां सार्व गुरंखंड 3 है. अता 3, 12, 15 एवं 18 का मासापा है. आईए, अब एक अभाज्य गुरंखंडन के प्रयोक से 36, 45 एवं 90 का मासापा ग्याद करते हैं. 36 पराबर 3 गुरंए 3 गुरंए 2 गुरंए 2, 45 पराबर 3 गुरंए 3 गुरंए 5, 90 पराबर 3 गुरंए 3 गुरंए 2 गुरंए 5, 36, 45 एवं 90 के अभाज्य गुरंखंडों का बारीक निरिक्षन हमें यह पताता है. कि सभी तीनों संख्याओं में 3 गुरंए 3 माजूद है अता 3 गुरंए 3 गुरंए 3 गुरंए 9, 36, 45 एवं 90 का मासापा है. आईए एक वास्तविक जीवन की परिस्थितियों को देखते हैं जहां मासापा का प्रयोक किया जाता है. एक आदमी एक ही रस्सी से 40, 65 और 80 फीट कहरे तीन कुओं की गहराई मापना चाता है. रस्सी की अधिक्तम लंबाई क्या होनी चाहिए? जो तीनों कुओं की गहराई को मापने के लिए पूर्णत्या परियाप्थ हो. तीन कुओं की गहराई मापने के लिए रस्सी की लंबाई को तीनों गहराईयों का गुणन खंड होना चाहिए. इसके अधिरिक्त इसे मासापा होना चाहिए ताकि गहराई को प्रयत्रों की निवनतम संख्या में मापा जा सके. आईए तीन कहराईयों को उनके अभाज्ये गुणन खंडों में व्यक्ति करते हैं. 40 बराबर 2 गुणे 2 गुणे 2 गुणे 5 65 बराबर 13 गुणे 5 80 बराबर 2 गुणे 2 गुणे 2 गुणे 5 मासापा बराबर 5 है. अता रसी की लंबाई लासापा लगुत्तम समापवर्तक लगुत्तम समापवर्तक लासापा दो या अधिक संख्याओं के सभी सार्व गुणन खंडों में सबसे छोटा गुणन खंडों होता है. आये 10, 12 और 25 का लासापा निकालते हैं. 10 के गुणच हैं. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 इत्यादी. 20 के गुणच हैं. 20, 40, 60, 80, 100, 120, इत्यादी. 25 के गुणच हैं. 25, 50, 75, 100, 125, 150 इत्यादी. 10, 20 और 25 का प्रथम सार्व गुणच 100 है. अतहा 10, 20 और 25 का लासापा 100 है. लासापा की गणना करने की सबसे सरलतम विधी अभाजे गुणन खंडन विधी है. आईए, 16, 24 और 32 के लासापा की गणना करने की विधी का प्रयोग करते हैं. अभाजे गुणन खंडन विधी में अभाजे गुणन खंडों से तीन संख्याओं को विभाजित करना सम्मिलित है. जब तक भागफल एक ना मिल जाए. आईए, हम सबसे छोटे अभाजे गुणन खंड से शुरू करते हैं, जो की तीन में से एक संख्याओं को विभाजित करता है. दो सबसे छोटी अभाजे संख्याओं हैं, जो 16, 24 और 32 को विभाजित करती है. आईए, भागफल को 4 और 2 से तब तक विभाजित करते हैं, जब तक की किसी भागफल को 2 से विभाजित करना संभव ना हो. अगला, सबसे छोटा अभाजे गुणनखंड, जो भागफलों 1, 3 और 1 में से किसी एक को विभाजित करता है, वो 3 है. सभी भाजिकों 2, 2, 2, 2, 2, 2 और 3 का गुणा करते हैं, अथा, ला सापा बराबर 2 गुणा 2 गुणा 2 गुणा 2 गुणा 2 गुणा 3 जो की 96 है. आए, वास्तविक जीवन की परिस्थितियों को देखते हैं, जहां ला सापा का प्रयोग किया जाता है. 10. बी, आत्म मूलियांकन, स्तंभ आ में दिये गए, विवरणों का स्तंभ बा में दी गई, संख्याओं के साथ मिलान कीजिए. 10. सारांश आईए, हमने जो कुछ सीखा है, उसे संख्षेप में दोहराएं. एक संख्या का गुणंखंड उस संख्या को पून रूप से विभाजित करता है. सहे अभाज्य गुणंखंडों का सार्व गुणंखंड एक होता है. एक संख्या के गुणंखंड सीमित होते हैं. एक संख्या के गुणंज एक संख्या के दूसरी संख्या के साथ गुणंखंड होते हैं. एक संख्या के गुणज असीमित होते हैं। अभाजे संख्याओं के केवल दो गुणन खंड होते हैं। एक ना तो भाजे संख्या है और ना ही अभाजे संख्या है। एक संख्या को उसके अभाजे गुणन्ध खंडों में व्यक्त करना उस संख्या का अभाजे गुणन्ध खंडन कहलाता है महत्तम समापवर्थक मासापा दो या दो से अधिक संख्याओं के सभी सार्व गुणन्ध खंडों में सबसे बड़ा होता है लगुत्तम समापवर्तक लासापा दू या दू से अधिक संख्याओं के सभी सार्व कुणंध खंडों में सबसी छूटा होता है